हे एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई थिंक आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो DIYs है बिल्कुल पॉकेट फ्रेंडली है और बहुत ही खूबसूरत से DIYs हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे तो इसके लिए मैंने घर में पड़े ही कुछ लकड़ी के टुकड़े थे, उनको लिया और ये फेविक्रिल मोल्डेड क्ले है। तो इसके जस्ट हमें कुछ टुकड़े कर लेने हैं और ये इस तरह से कुछ टुकड़े पेटल्स जैसा हमको बना लेना है। उसके बाद इसके ऊपर हमको क्या करना है, फेविकॉल लगा लेना और इसको बिल्कुल पेटल्स के आकार जैसा बना के और इसके ऊपर स्टिक करना है। तो क्या होता है, इसको हम एक थ्री डी लुक दे रहे हैं, तो जिसकी वजह से मैं इसके ऊपर इसको स्टिक करके और ये पीछे से कुछ आप उसको डिज़ाइनिंग के लिए थोड़े देर क्ले क्या होता है कि वो जल्दी से दब जाता है, तो इसको ऊपर उठाने के लिए मैंने इसमें साइड में थोड़े से एलिमेंट्स लगा दिए हैं, जिससे कि वो थोड़ा सा सूख जाए तो वो हार्डी हो जाएगा, तो ये थोड़ा सा उभरा हुआ लगेगा। और आप भी कोई भी जुगाड़ आप कर सकते हैं जिससे कि ये आपका थोड़ा सा थ्री डी लुक का फ्लावर बना रही हूँ मैं, रोज़ फ्लावर। और इसको बस पेटल्स, बहुत सारे पेटल्स बना के और इसके ऊपर डाल देना। बहुत इजी DIY है और बहुत ही खूबसूरत DIY है। तो इसके फिर इसके ऊपर मैंने अगेन देखिए बीच में के लिए थोड़ा सा बस फोल्ड करना है और बस इसके ऊपर फेविकॉल के ऊपर से स्टिक कर देना है। देखते हैं मैंने कितने सारे इसमें जुगाड़ लगा के इसे उठाने के लिए लगाया है। तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उससे जुगाड़ लगा लीजिएगा। और ये रोज़ बन गया और इसका एक मैं कली बना रही हूँ और वो भी स्टिक करूँगी और कुछ फ्लावर्स भी इसमें स्टिक कर दूँगी फेविकॉल की हेल्प से। फेविक तो क्ले जो होता है ना वो जल्दी हार्डी हो जाता है, तो इसके लिए थोड़े देर के लिए हमें बस इस तरह के जुगाड़ लगाने हैं। और इस तरह के कटर्स जो हैं जो ऑनलाइन आपको बहुत ईज़िली मिल जाते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप एज इट इज़ थोड़े से बस टुकड़े बना लेने और उसके पत्तियों के शेप का कर देना है, बहुत इजी से बन जाता है। और जस्ट इसको नाइफ़ की हेल्प से और इसमें कुछ पत्तियों का शेप डाल देना है, तो ये बहुत ही ईजिली बन जाता है। जो भी आपके पास जुगाड़ हो आप वो जुगाड़ लगा के और इसको मतलब कर सकते हैं। और इसके बाद मैं इसमें एक पत्तियाँ लगा रही हूँ बहुत सारे, और उसके बाद इसके ऊपर मैं थोड़ा सा इसके डंठल जैसा बना दूँगी जिससे उसकी टहनियाँ हो जाएंगी। और क्ले मुश्किल से दो घंटे में मेरा क्ले अच्छे से सूख गया, ड्राई हो गया। तो क्ले के साथ एक काम ऐसा होता है ना, मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आप क्ले को अच्छे अच्छे से अगर उसको मिक्स नहीं करेंगे तो वो आपका क्ले जो है बिल्कुल अच्छे से ड्राई नहीं हो पाएगा। तो ये कुछ देख रहे हैं, इसके ऊपर मैंने एक तितलियों का भी मेरे पास शेप का कटर था तो वो भी मैंने लगा दिया।
और जस्ट वो कंप्लीट हो गया और ये अच्छे से सूख गया। तो सूखने के बाद मैं इस पर एक कोट जेसो का अप्लाई कर रही हूँ ताकि जो मेरा ज़्यादा कलर जो है ना वो ज़्यादा बर्बाद भी ना हो पाए और कलर भी उभर आके आए। उसके बाद नेक्स्ट मैंने ये ब्लू किया है। तो ब्लू में मैंने कलर में क्या किया है ना, उसमें थोड़ा सा वाइट और पेस्टल कलर मिक्स करके और थोड़ा सा एकदम लाइट ब्लू ही शेड बनाया है, जिसे बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और उसके बाद रोज़ का तो कलर आप सबको पता ही है, आप उसमें जितने कलर डाल सकें। तो ये मैंने पिंक कलर से इसमें कलर कर रही हूँ और उसके बाद उसमें थोड़े से रेड और थोड़े से पेस्टल कलर अगेन मैं उसमें डाल के और एक थ्री डी फ्लावर बना रही हूँ। और उसके बाद मैंने पत्तियों को भी ग्रीन कलर से कलर कर डाला है और और उसके बाद मैंने एक बटरफ्लाई को भी बना कलर कर दिया है। और इसके बाद मैं इस पे होम लिख रही हूँ। तो वाइट कलर का मैंने यूज़ किया है और ये जो कलर्स मैंने यूज़ किए ना, सारे एक्रोलिक कलर्स ही हैं, तो उनका ही यूज़ किया है मैंने। और ये बहुत खूबसूरत सा हमारा वॉल डेकोर की तरह भी आप इसे और ये कंप्लीट हो जाने के बाद इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा गोल्डन कलर से इसको थोड़ा सा और हाईलाइट कर दिया, जिससे कि ये और ही खूबसूरत लगेगा। और उसके बाद ये कंप्लीट होने के बाद इसके ऊपर वार्निश का कोट ज़रूर लगाइए। तो ये कम्प्लीटली ड्राई होने के बाद मैंने इस पर वार्निश कर दिया और मैं इसे एक की key holder की तरह यूज़ करूँगी। तो इसके लिए मैंने ये key holder लिया है और इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ। और ये हमारा ब्यूटीफुल सा key holder रेडी है ना, तो है ना बहुत ही खूबसूरत पॉकेट फ्रेंडली DIY। तो इस तरह के DIYs आप डेफिनेटली अपने घर में ट्राई कर सकते हैं और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा आज का DIY। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी मैं मेंशन कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट जो DIY मैं कर रही हूँ तो उसके लिए मैंने कुछ कार्डबोर्ड्स के टुकड़े लिए हैं और इससे मैं इसके ऊपर कुछ ड्रॉ कर रही हूँ। तो ये मैं पेंसिल से ड्रॉ कर रही हूँ और पेंसिल से ड्रॉ करने के साथ साथ कुछ पेंसिल का ही शेप का मैं बना रही हूँ। तो जस्ट इसको मैंने पेंसिल के शेप में कट कर लिया है और उसके बाद मैं इसके ऊपर तीन पेंसिल बनाए हैं, देख लीजिए। और उसके ऊपर मैं जेसो का एक कोट अप्लाई कर रही हूँ कलर को इन्हेंस करने के लिए। और ये जब कम्प्लीटली ड्राई हो जाएगा तो उसके बाद मैं इसके ऊपर कलर करूँगी।
तो ये कम्प्लीटली ड्राई हो गया और उसके बाद मैं इसके ऊपर पेंसिल का शेप का डिज़ाइन बना के और कलर कर रही हूँ। तो ये मैंने येलो कलर लिया है और ये आप बता सकते हैं ये मैं क्या बना रही हूँ। तो मैं इस पर कुछ कोट्स लिखूँगी और इसको wall hanging बना रही हूँ। तो ये मैं अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ। बच्चे क्या बड़े भी इस तरह के कोट्स को पढ़ के, चाहे आपके सामने अगर इस तरह के मोटिवेशन कोट्स लिखे रहे ना, तो आप अपने आप को बहुत ही मोटिवेट कर सकते हो। और बच्चों के भी डेस्क पर हो ना, तो बच्चे इस तरह के कोट्स पढ़ के और बहुत मोटिवेशन फील करते हैं और ये बच्चों के लिए तो काफ़ी अच्छा है। तो जैसे इसके ऊपर मैंने पेंसिल का शेप ड्रॉ कर दिया और
और इसे मैंने अलग अलग कलर से कलर कर लिया और इसके ऊपर मैं कुछ कोट्स लिख रही हूँ। तो ये सारे कोट्स बहुत ही अच्छे होते हैं मोटिवेशन के लिए। बच्चों को भी आप इस तरह के कोट्स डेस्क पर लिख के देंगे तो वो भी पढ़ के और अपने आप को मोटिवेट करते रहेंगे और कुछ नई चीज़ें ज़रूर करेंगे। तो मैं इस पर लिख रही हूँ हार्ड वर्क। तो आप पतले ब्रश से भी इसको कर सकते हैं और परमानेंट मार्कर जो आता है उसे बहुत काफ़ी जो हमारा काम जो होता है ना बहुत ही ईज़िली हो जाता है। नेक्स्ट जो मैं लिख रही हूँ उसके बाद ट्राई न्यू आइडियाज़, तो कुछ ना कुछ न्यू आइडियाज़ ट्राई करते रहना चाहिए हमें अपने लाइफ में और कुछ चीज़ों को ट्राई करने से ही हम उसका एक्सपीरियंस कर पाते हैं। नेक्स्ट जो इसके ऊपर मैं लिख रही हूँ वो लिख रही हूँ बिलीव इन योर सेल्फ। अपने ऊपर हमेशा विश्वास करना चाहिए और जब आप अपने ऊपर विश्वास करेंगे तभी आप कोई भी काम को कर पाएंगे। तो ये कोट्स जो हैं सारे मैंने कंप्लीट कर लिए हैं और इसके बाद मैं इसके ऊपर वार्निश का एक कोट ज़रूर अप्लाई करूँगी। उसके बाद मैं इसके ऊपर ये कुछ रोप है मेरा पड़ा और इसके हेल्प से मैं इसके लिए पीछे हैंगिंग के लिए इसको टेप की हेल्प से स्टिक करूँगी। ये हमारा मोटिवेशनल कोट्स रेडी हो गया है wall hanging. तो आप इसे अपने बच्चों के डेस्क पर चाहे आपको जहाँ भी लगाना हो आप लगा सकते हैं।
नेक्स्ट आइडिया के लिए मैंने ये फेविक्रिल का मोल्डेड क्ले लिया और इससे मैं एक कीचेन बना रही हूँ और फर्स्ट टाइम मैं इसे ट्राई कर रही हूँ। तो जस्ट इसे हमें राउंड बना लेना है और उसके बाद मैंने एक पेन के रिफ़िल से इसमें होल कर लिया। उसे बाद इसमें ब्लैक कलर कर रही हूँ और इसके ऊपर मैं मंडला पैटर्न करने की फ़र्स्ट टाइम कोशिश की कर रही हूँ। मैंने इसे फ़र्स्ट टाइम ही ट्राई किया है, मैंने इसे पहले कभी नहीं बनाया है इस तरह का art, तो मैं ट्राई कर रही हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप मुझे बताइएगा और नेक्स्ट टाइम मैं इसे और अच्छी तरह से ट्राई करूँगी बनाने का और फिर मैं आपके साथ ज़रूर इसे और अच्छा सा बना के शेयर करूँगी। अच्छा, जस्ट ये डॉटिंग टूल की हेल्प से आप इसमें बस डॉट्स करते जाइए और ये बहुत खूबसूरत art है और इसमें इसको करने का जो प्रोसेस है ना बहुत पेशेंस वाला है। आप इसे बहुत पेशेंस के साथ कीजिए तो ही आपका जो डिज़ाइनिंग है वो बहुत खूबसूरत बन के आएगा। उसके बाद इसके ऊपर कंप्लीट होने के बाद वार्निश कर देंगे और ये हमारा किचन रेडी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.